नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 9 September 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज गुरुवार है, भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की आज तृतीया तिथि है। हस्त नक्षत्र है दोपहर दो बजकर के इकतीस मिनट तक और इसके पश्चात चित्रा नक्षत्र है। शुक्ल योग तैतिल करण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज कन्या राशि में है और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के बीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। स्त्रियों के सौभाग्य का प्रतीक ये एक ऐसा पर्व जो तपस्या के रूप में किया जाने वाला बेहद कठिन व्रत, दाम्पत्य जीवन को अक्षुण्ण बनाए रखने वाला ये पर्व हरितालिका तीज व्रत। आज तीज व्रत है। सभी माताओं एवं बहनों को हरतालिका तीज व्रत की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रिय दर्शकों, आज एक सूत्र आपको बताने वाला हूं। ग्रहों के संबंध में प्रायः राशिफल में दिव्य महाप्रयोग में कोई ना कोई ज्योतिषीय सूत्र मैं प्रतिदिन आपको बताता हूं। आज का सूत्र भी ज्योतिष प्रेमियों के लिए आनंददायी होगा और बेहद आपके काम का यह सूत्र है। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं सूर्य सिंह राशि में। मंगल, बुध और चंद्रमा ये तीन ग्रह युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं। तुला राशि में शुक्र का संचरण है, केतु वृश्चिक राशि में, शनिदेव वक्र अवस्था में मकर राशि में संचरण कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। आज चंद्रमा के नक्षत्र में है ये, खुद के नक्षत्र में है ये चंद्रमा और त्रिग्रही योग, और ये त्रिग्रही योग देखा जाए तो शनि से नवम पंचम की स्थिति में है। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि सूर्य पर है, लेकिन ये देवगुरु बृहस्पति भी अब अंश वाइज देखा जाए तो परिवर्तन की तैयारी में है। तो ये ग्रह स्थिति आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाली है? आज गुरुवार का दिन और चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में दोपहर तक, इसके पश्चात मंगल के नक्षत्र में होंगे। तो ये ग्रह स्थिति आपको कैसे प्रभावित करेगी? आज के दिन को श्रेष्ठ बनाने के लिए आपको कौन सा उपाय करना चाहिए? कौन से वो कार्य हैं जो आज आपको विशेष रूप से कर लेना चाहिए और कौन से वो कार्य हैं जो आज आपको नहीं करना चाहिए? इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले चर्चा करें शनिदेव की। वो आपकी जन्म कुंडली में किस राशि में बैठे हैं, क्योंकि इनकी चर्चा इसलिए जरूरी है। मैं सदैव कहा करा करता हूं कि काल पुरुष का दुख, काल पुरुष का विषाद है शनि और रोग के कारक है शनि। तो ये इनकी जन्म कुंडली में उपस्थिति, क्योंकि हर व्यक्ति मानव मात्र को केवल अगर कुछ चाहिए तो वह है सफलता और ऊंचाई। और सीधी सी बात है कि सफलता और ऊंचाई की ये जो सीढ़ी है वो तय ही होती है जब तक आपको दुख का आभास न हो, दुख का भान न हो, तब तक आप सुख का बोध कैसे करेंगे, सुख के बारे में कैसे समझेंगे? तो सुख का बोध कराने के लिए दुख का बोध होना चाहिए, ये शनिदेव कराते हैं। सफलता की ऊंचाई अगर देवगुरु चाहिए, सुख शुक्र अगर सुख चाहिए, तो उसके लिए पहले आपको विफलता और कष्ट रूपी शनिदेव को गले लगाना होगा, तो फिर ये चीजें आपको मिलेंगी। ज्योतिष शास्त्र कहता है कि अगर देवगुरु बृहस्पति की किसी भी राशि में, यानी धनु और मीन में शनिदेव बैठे हों और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी कहीं से भी इन पर पड़ जाए, तो ये बड़ा ही श्रेष्ठ है। वैसे आमतौर पर इसे एक तरह से देखा जाए तो भाग्य भाव में ऐसी स्थिति हो तो ये महाधनी योग के महाभाग्यवान योग के समान स्थिति बन जाती है। लेकिन कहीं भी देवगुरु बृहस्पति की राशि में शनिदेव हों और उनकी दृष्टि से दृष्ट यानी देवगुरु की दृष्टि से दृष्ट हो तो ये जातक को अगर वो राजनीति में जाना चाहे तो उच्च पद, नौकरी में जाना चाहे तो उच्च पद, व्यापार में जाना चाहे तो उच्च प्रतिष्ठित श्रेष्ठ सफलता, ऐसा जातक विवेकवान, सुशील और बेहद बुद्धिमान होता है। अब इसमें गौर करने वाली बात है कि देवगुरु की दृष्टि शनि पर पड़ जाने के कारण और देवगुरु की राशि में शनिदेव के होने के कारण शनिदेव का जो स्वभाव है मूलतः पापग्रह का, लेकिन स्थिर मंद गति, तो मंद गति के साथ वो देवगुरु की राशि में जब संचरण करेंगे तो देवगुरु के गुणों को ग्रहण करेंगे और देवगुरु की दृष्टि भी उन पर पड़ जाए तो मंद गति तो उनकी है ही, देवगुरु की ज्ञानमयी दृष्टि जब उन पर पड़ जाए तो सीधी सी बात है कि वो जो विषाद है, वो दुख है, वो भी कहीं ना कहीं सुख कारक स्थिति उत्पन्न करने वाला बनेगा। तो देवगुरु बृहस्पति की किसी भी राशि में हो बहुत ही श्रेष्ठ है। वैसे ही सूर्य की राशि में हो शनि यानी सिंह राशि में, और सूर्य की दृष्टि से दृष्ट हो जाए, अब ये अवस्था भी कब आएगी? सीधी सी बात है कि दोनों के पास, शनिदेव के पास तो दृष्टि है लेकिन सूर्य के पास तो एक ही दृष्टि है, जब सामने होंगे, जब सामने होंगे यानी कुंभ राशि में दोनों परिवर्तन कर लें तो यहां परिवर्तन का तो एक अपना ही प्रभाव है, लेकिन ये दृष्टि के चलते भी जातक को जीवन काल में, क्योंकि सूर्य की राशि में बैठे हैं, ग्रहों के राजा की राशि में, तो ग्रहों के राजा के राशि में होने के कारण और इनका मूल स्वभाव अगर देखा जाए तो न्यायोचित ही काम ये करते हैं, न्यायोचित ही इनका प्रभाव होता है, तो ग्रहों के राजा की राशि में है और न्यायोचित प्रभाव देंगे, ग्रहों के राजा से दृष्ट है, निसंदेह और ज्यादा श्रेष्ठ प्रभाव देने वाले बनेंगे। अब कई लोगों के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होगा कि फिर आप कहते हैं कि सूर्य की पर शनि की दृष्टि सम्मान में कमी लाती है, नेत्रजन्य पीड़ा, बॉस से संबंध खराब, पिता से संबंध, तो ये नहीं होगा, शत प्रतिशत होगा। देखिए, क्या एक ही व्यक्ति के जीवन काल में बहुत तरह की चीजें नहीं होती हैं? क्या जरूरी है कि समाज में जो व्यक्ति बहुत सभ्य और संभ्रांत दिखाई पड़ता हो, क्या वो जरूरी है कि घर में माता-पिता का अपमान करके ना आया हो? ये जरूरी तो नहीं है ना कि बाहर जो सभ्य और संभ्रांत अपने आप को दिखा रहा हो, हो सकता है माता-पिता का अपमान किया हो घर में, करता हो, रोज करता हो, तो ये भी तो संभव है। हो सकता है बाहर अपने सारे चारित्रिक सद्गुणों को दिखाने वाला व्यक्ति चारित्रिक रूप, चारित्रिक रूप से बेहद दुर्बल हो। तो एक व्यक्ति के अंदर बहुत सारे अवगुण संभव हैं और गुण भी संभव हैं। तो यहां मान सम्मान मिलेगा तो अंदर से कहीं ना कहीं वो व्यक्ति हो सकता है खोखला भी हो कुछ मामलों में, तो ये संभव है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। तो आशा करता हूं आज के सूत्र को आप समझ गए होंगे। वैसे ही इस सूत्र को आप बाकी के ग्रहों पर भी लागू कर सकते हैं।
तो चलते हैं राशिफल की ओर। अब बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ में है और ये चंद्रमा स्वनक्षत्र में है। देखा जाए तो बस दो तीन बातों का आपको ख्याल आज रखना है। गुरुवार का दिन है, चिंता की आवश्यकता नहीं, दिन ठीक है, बस नकारात्मक विचार आपके मन में ना आए। दूसरा, हिंसा की वृत्ति न जगे। तीसरा, अपने काम को पूर्ण करने के लिए आप ये न केन प्रकारेण वाला विधि आज न अपनाएं और लाभ प्राप्त करने के लिए कोई गलत कदम न उठाइएगा। शांति से, यानी जो सही मार्ग से हो सके, ईमानदारी से हो सके, सही मार्ग पर चल करके हो सके, वही कार्य करिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन सामान्य देख रहा हूं और व्यापारियों के लिए परेशानी भरा। व्यापार में चिंता, परेशानी, भागदौड़ बनी रहेगी। भूमि और प्रॉपर्टी की, की डीलिंग करते हैं, इससे संबंधित काम करते हैं तो आज आपको बहुत ज़्यादा सतर्क और सावधान रहना होगा। किसी कानूनी मसले में, लफड़े में फंस जाएंगे। और किसी भी काम के लिए दूसरों पर निर्भर होना, अपनी बात किसी दूसरे से शेयर करना, इससे आपको बचना चाहिए। इससे आपको विशेष रूप से परेशानी होगी। जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखें। आज मेष राशि के जातक जीवन साथी की सेहत को लेकर के चिंता होगी और विद्यार्थी आज परेशान रहेंगे नकारात्मक विचारों से। आज आपका मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। मेहनत के अनुरूप सफलता आपको मिलती दिखाई नहीं पड़ रही है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कमर दर्द और बदन दर्द की शिकायत आज संभव है। आज सबसे बढ़िया उपाय आपके लिए रहेगा महामृत्युंजय मंत्र का इक्यावन बार जप करना। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आज आप ना करें। और वृषभ की बात करें तो चंद्रमा का राशि से पंचम में होना, खुद के नक्षत्र में, प्रत्येक कार्य जरा सोच समझ करके करिएगा, नहीं तो लेने के देने पड़ेंगे। मन में अगर पैसों का विचार चल रहा है और पैसा कमाने के लिए आप बहुत ज़्यादा प्रयत्नशील हैं तो अच्छी बात, परंतु आज निवेश करने से बचिए, नहीं निवेश में आपको नुकसान होगा। निसंदेह कार्य क्षेत्र में मान सम्मान सहयोग मिलने वाला है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। और कार्यस्थल पर कागजी कार्य आज अकेले न निपटाएं या कोई भी ऐसा कार्य जो एकाग्र होकर के करना है उसे किसी जानकार की राय में रीचेक कराना, यानी कहने का मतलब यही है कि जो काम करिए उसे एक बार रीचेक भी कराइए, आज लापरवाही की संभावना है। बात अगर हम वृषभ राशि के व्यापारियों की करें तो दिन सामान्यतः ठीक तो जरूर है, परंतु व्यापार से संबंधित कोई बड़ी डील मत करिएगा और निवेश मत करिएगा। हाँ, व्यापारिक रिश्ते स्थापित करने के लिए, किसी से बातचीत करने के लिए ठीक है दिन, मीटिंग कर सकते हैं, लेकिन उसमें डील नहीं होनी चाहिए, तभी अच्छा रहेगा आपके लिए। और आज किसी भी तरह के निर्णय के लिए जल्दबाजी मत करिए। वृषभ राशि के प्रेमियों के लिए अगर देखें तो दिन बहुत अच्छा नहीं, क्योंकि प्रेमी का मूड ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है। प्रेमी की भावनाओं को जरा समझिए। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थियों की बात करूं तो ठीक रहने वाला है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मानसिक और शारीरिक थकान से आज आप परेशान होंगे। रात्रि सूक्त का पाठ या श्रवण आप अवश्य करिएगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। और जैसा मैंने कहा था, निवेश आप ना करें।
मिथुन की चर्चा करें तो आज चंद्रमा का स्वनक्षत्र में होना, राशि से चतुर्थस्थ धन के दृष्टिकोण से दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है और नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग, प्राइवेट सेक्टर के जो लोग, उनके लिए भी बहुत बढ़िया है। आज किसी न किसी प्रकार से ऊपरी इनकम की संभावना बहुत ज़्यादा है। कार्यक्षेत्र में अधिकारियों का सहयोग आपको पूरा पूरा मिलेगा और कार्यस्थल पर भी दिन को मैं ठीक ठाक देख रहा हूँ, व्यस्तता भरा रहने वाला है, परंतु आलस्य से बचिएगा। आज आपके सारे काम बिगड़ सकते हैं आलस्य के कारण। व्यापारियों के लिए दिन में ठीक देख रहा हूँ, जहां भी निवेश करना चाहते हैं करिए, पूर्ण लाभ की संभावना है। और यात्रा का कार्यक्रम आपने बना रखा है तो यात्रा आप कर सकते हैं। वाहन चलाने में लापरवाही नहीं होनी चाहिए। वाहन चलाने समय जरा सावधान रहिएगा और आज किसी पर भी क्रोध नहीं करना है, इससे बचिए। प्यार का इजहार कर सकते हैं, बढ़िया दिन, सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों को बहुत अच्छी सफलता मिलने वाली है। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए अच्छा है दिन और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो किसी भी तरह की परेशानी से मुक्ति मिलेगी, परंतु वाहन चलाते समय सावधान रहिए। आज दूर्वा गणेश जी को जाकर के अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। बाकी निवेश तो आप करिए। कर्क की बात करें तो पराक्रम की स्थिति आपके लिए बेहद श्रेष्ठ है। कोई पुरानी चिंता, टेंशन, परेशानी, उससे आपको आज मुक्ति मिलने वाली है। कोई बाधा जो निरंतर आपके जीवन काल में उत्पन्न हुई थी, शत्रु जो लगातार आपको परेशान करना चाहते थे, समझ लीजिए कि आज स्वतः शांत हो जाएंगे। आपका विवेक, आपका दिमाग, आपकी सद्बुद्धि, आपका स्वच्छ और शांत चित्त सामने वाले को पस्त कर देगा। कार्यस्थल पर भी आपका प्रदर्शन मैं बहुत बढ़िया देख रहा हूं। जो भी जरूरी कार्य हैं उन्हें आज आप निपटा लीजिए। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, मित्रों से आपको मदद मिलेगी। व्यापारी वर्ग के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार में पूर्ण लाभ मिलने के योग दिखाई पड़ रहे हैं और आज कहीं भी रहिए मेहनत से चूकिएगा मत, क्योंकि जितना प्रयत्न, जितना पुरुषार्थ, जितना परिश्रम करेंगे, लाभ उससे कहीं ज़्यादा बड़ा दुगना मिलेगा। साथ ही साथ किसी को नीचा दिखाने की कोशिश वैसे तो आप नहीं करते हैं, आज भी मत करिएगा। और देखा जाए तो प्रेमी से प्रेम, सहयोग, जरूरत पड़ने पर धन भी मिलेगा। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो आज आप कर सकते हैं। और विद्यार्थियों की बात करूं तो थोड़ी चिंता रहेगी, कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर के खटकेगा कुछ। स्वास्थ्य को लेकर के सावधानी जरूरी है, विशेष करके पेट से संबंधित परेशानियों की संभावना है। खान पान पर जरा नियंत्रण रखिएगा। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का आज इक्यावन बार जप करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश तो आप करिए। सिंह की बात करें तो वाणी पर नियंत्रण आज भी आपको रखनी है। धनलाभ की स्थिति है। परिवार के मध्य आज थोड़ी परेशानी, वैमनस्य, मतभेद उत्पन्न हो सकता है। हालांकि बाद में इसे आप आसानी से निपटा लेंगे अगर आप घर में अपना कोई स्थान रखते हैं, महत्व रखते हैं तो। कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। कार्यस्थल पर देखा जाए तो ठीक ठाक है, बस जैसा मैंने कहा वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, फिर अपनी बुद्धिमत्ता से तो आप सारे काम कर ही लेंगे, खुद को साबित भी कर दिखाएंगे। लेकिन फिर वही कहूंगा कि खुद को साबित करने में कुछ ज्यादा मत बोल जाइए, नहीं बड़बोलेपन में इसकी गणना हो जाएगी। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, परिवार के अन्य सदस्यों से सहयोग तो लेना है, लेकिन कुटुंब का मतभेद हो सकता है घर में सदस्य अधिक हैं तो मतभेद और मनभेद रहेगा। व्यापारियों के लिए लाभ की स्थिति है। शेयर मार्केट में निवेश जानकार की राय से अवश्य करिए, लाभ होगा। धन लाभ की प्रबल संभावना है और आज अपनी योजनाओं पर अमल करने का दिन है। पिछले कुछ दिनों से अगर कुछ योजना आपके मन में चल रही है और उन योजनाओं पर आप काम नहीं कर पा रहे हैं, आज करिए। अविवाहित है तो विवाह तय होगा और अगर आपका जीवन साथी नाराज है तो वो आज मान जाएगा। आप प्रयत्न तो करिए, विवाद की बस स्थिति उत्पन्न मत करिएगा। ऐसी कोई कटी चली कटी बात मत बोल दीजिएगा जो चुभ जाए। विद्यार्थियों को अनुकूल परिणाम मिलने वाला है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जोड़ों में दर्द से आपको राहत मिलेगी। आज लाल पुष्प की माला ले जाकर के मां भगवती जगदम्बा को अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए हल्का हरा है। निवेश आप कर सकते हैं परंतु जानकार की राय से ही कीजिएगा। और बात कन्या की करें तो चंद्रमा का आपकी राशि पर होना, स्वनक्षत्र में निसंदेह आप अपनी बुद्धिमत्ता, अपने ज्ञान के बदौलत, अपने कला, अपने कौशल के बदौलत अपने सारे काम पूरे कर लेते हैं। आज भी कर लेंगे, मौका आपको मिल रहा है और मिलता रहेगा। कार्यस्थल पर भी जो साथ के लोग हैं आपके लिए मददगार साबित होंगे। लेकिन ये सब होगा कब? कहीं आप आलस्य कर जाएं तब, तो क्या ये तब भी होगा? नहीं, आलस्य से बचिए। हर मामले में आपको आलस, आलस्य से बचना है और वाद विवाद किसी से उलझने से बचना है। व्यापारियों के लिए दिन ठीक ठाक है, विशेषकर शाम होते होते स्थिति और अनुकूल हो जाएगी। धन से जुड़ा कोई बड़ा अवसर मिलता दिखाई पड़ रहा है। आज एक मूल मंत्र याद रखिए, जीवन साथी का अपमान मत करिएगा। पार्टनरशिप में है तो पार्टनर से मतभेद मत करिएगा, पार्टनर की भावनाओं का सम्मान करिएगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो समय बहुत बढ़िया रहने वाला है। आपका मन पढ़ाई में लगेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं है। हाँ, कफ जन्य रोगों की शिकायत संभव है आपकी लापरवाही से। आज अपने इष्ट देवता का ध्यान करिए और कपूर से उनकी आरती करिए। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर बैंगनी है। निवेश आप कर सकते हैं। तुला की बात करें तो ठीक है दिन, चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। कल की अपेक्षा आज की स्थिति काफी अच्छी है। हाँ, जो भी करिए उसे एक से अधिक बार चेक कर लीजिए। आर्थिक स्थिति ठीक है, यह संभव है कि व्ययाधिक्य हो, परंतु अच्छा क्या है, नौकरी में अगर बदलाव करने की सोच रहे हैं तो वो बदलाव होगा। नई नौकरी के लिए प्रयत्नशील है तो वो काम बनेगा। व्यापार या नौकरी से संबंधित कोई यात्रा करने की सोच रहे हैं तो आप कर सकते हैं, आपका काम बनेगा। कार्यस्थल पर अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। हो सकता है दोपहर तक का माहौल थोड़ा तनावपूर्ण हो, लेकिन चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। आपको कार्यस्थल पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। आप हर तरह की परेशानी से ठीक ठाक बाहर निकल जाएंगे, निश्चिंत रहिए। व्यापारी वर्ग के लिए दिन मेहनत भरा है और पैसों के लेन देन के मामले में विशेष सावधानी आपको रखनी है, ईमानदारी बरतनी है, किसी को उधार नहीं देना है। और बिना सोचे समझे आज तुला राशि के जातक तो बिल्कुल ही ना बोले, क्योंकि जहां बोलेंगे वहीं पर वाद विवाद होगा। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, सुख और प्रेम मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए समय बढ़िया देख रहा हूं और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखूं तो कुछ सामान्य थोड़ी मानसिक बेचैनी मैं देख रहा हूं। वैसे ही कोई जरूरत नहीं, जरूरी नहीं है, बेवजह है, पर फिर भी आप करेंगे। प्राणायाम करिए, इससे आपको राहत मिल जाएगा। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए आज पिंक।
निवेश आप तभी करिएगा जब जानकार की राय आपको मिले। और वृश्चिक के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, बल्कि अच्छा ही नहीं आनंददायी है, रोमांटिक है आज का दिन। कोई पुराना कार्य जो बहुत दिनों से रुका हुआ था वो बनता दिखाई पड़ रहा है, उससे आपको फायदा मिलेगा। लाभ की स्थिति आज हर प्रकार से है। घर में रह करके कार्य कर रहे हो, कार्यस्थल पर हो, ऑफिस वर्क हो या फील्ड वर्क, जहां भी रहेंगे आज आप झंडे गाड़ेंगे, दिन ठीक है। किए गए कार्यों का पूरा पूरा परिणाम और श्रेष्ठ परिणाम आपको मिलने वाला है। कार्यस्थल पर अधिकारी भी आपकी तारीफ करेंगे। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारियों के भी बढ़िया है दिन। प्रॉपर्टी से संबंधित जितने भी आपके रुके हुए काम थे वो काम बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। कहीं पैसा फंसा हुआ था धन वापसी के योग हैं और कोई कानूनी मसला है वो निपटने वाला है। भावनाओं में बहकर के कोई निर्णय नहीं करना चाहिए आपको। जीवन साथी का सम्मान करिए, जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा। और अपने प्रेमी का भी जरा सम्मान करिए, उनकी भावनाओं का सम्मान करिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो सफलता प्रदायक है दिन, समय आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई चिंता नहीं, सब कुछ अच्छा है। आज भैरव जी की शरण में आइए और बटुक भैरव स्तोत्र सतनाम स्तोत्र का पाठ या श्रवण कर लीजिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है और निवेश तो आप अवश्य करिए। धनु की बात करें तो चंद्रमा का राशि से जाकर के दसम में होना, देखा जाए तो ये चंद्रमा खुद के नक्षत्र में है, सो यूं समझ लीजिए कि आज बेहद श्रेष्ठ है दिन। इसलिए भी श्रेष्ठ है कि आपके जितने भी अधूरे और रुके हुए काम थे वो पूरे होंगे। दिन को आप खुशनुमा कह सकते हैं, चाहे आप सामाजिक रूप से देखें या पारिवारिक रूप से देखें, हर तरह से दिन आपके पक्ष में ही दिखाई पड़ रहा है। कार्यस्थल पर कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं, ले सकते हैं, आपके द्वारा लिया गया फैसला सही ही होगा। व्यापारी हैं, व्यापार में रिस्क ले सकते हैं। हाँ, थोड़ा उतार चढ़ाव अवश्य आपको देखना पड़ेगा, लेकिन इस उतार चढ़ाव से आपको भागने की आवश्यकता नहीं है। किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा। हाँ, उधार दिया हुआ है तो लेने का प्रयत्न आज अवश्य करिएगा। निवेश करना बिल्कुल ठीक, परंतु निवेश करने में खतरा भी है, तो लापरवाही में निवेश मत करिएगा, बिना विचार किए समझे निवेश मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन आज का बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्रेमी के साथ ही अगर हैं तो अच्छा समय बीतेगा। और बात दाम्पत्य जीवन की करें तो यहाँ भी कोई चिंता नहीं है। विद्यार्थियों की बात करें तो बहुत बढ़िया दिन, विशेष करके मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें, स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं। आज हो सके तो थोड़ा सा दही ले जाकर के शिवलिंग पर चढ़ाइए। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश आप कर सकते हैं सोच समझ करके। मकर की बात करें तो चंद्रमा के नक्षत्र में, चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में भाग्योदयकारी स्थिति आपके लिए उत्पन्न करा करके रखे हैं। कोई कठिन परेशानी थी, समस्या थी, उलझन थी, उसको सुलझाने के लिए आज का दिन बढ़िया है। आज जरूरत पड़ने पर आपको मदद मिलेगी और भाग्य का पूरा पूरा साथ। जो भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे वो बेहद आसानी से बनता दिखाई पड़ रहा है, बेहद सहजता से।
हर कार्य बेहद सरल ढंग से होगा, कार्य की सफलता आपको मिलेगी। नौकरी हो या व्यवसाय, दोनों ही दृष्टिकोण से दिन को मैं बहुत बढ़िया कहने वाला हूं। काम में मन लगेगा और धन लाभ की स्थिति या लाभ की स्थिति बनी हुई है। निवेश आपको करना चाहिए, जबरदस्त लाभ देने वाला है दिन, और वाणी पर नियंत्रण भी रखना चाहिए। देखा जाए तो मकर राशि के प्रेमियों के लिए आज के दिन को और बढ़िया कहा जा सकता है। प्रेमी के साथ अच्छा समय बीतेगा, प्रेमी के साथ कहीं घूमने के लिए जा सकते हैं। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है दिन। और वहीं स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोगों से आज आपको मुक्ति मिलेगी। सेहत आज आपकी अच्छी है। आज एक चम्मच दही अवश्य खा लीजिएगा घर से बाहर जाने से पूर्व। लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश भी आप करिए। कुंभ के लिए भी कल की अपेक्षा आज का दिन बहुत बढ़िया है। नई नौकरी, नौकरी में ट्रांसफर या प्रमोशन की इच्छा रखते हैं, कोशिश में है तो आपकी कोशिश पूरी होनी चाहिए। यूं समझ लीजिए कि हर कार्य आपका बनता जा दिखाई पड़ रहा है, बस आपको थोड़ा धैर्य चाहिए, पेशेंस। हर कार्य को समझिए, कार्य की गहराई में जाइए। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं लाभप्रद कहूंगा। तो वहीं कार्यस्थल पर भी देखा जाए तो दिन बढ़िया है। जो लोग आपसे अब तक असहमत रहते थे, हो सकता है धीरे धीरे करके वो सहमत हों। आपको धैर्य बना करके रखना है। अपनी बात जहां भी रहिए मजबूती के साथ रखिए और अपनी योजना किसी को मत बताइए, गुप्त रखिए। आज गुप्त रखने से ही फायदा है। प्रेम संबंध के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। और हाँ, प्रेम संबंध की कोई बात सार्वजनिक हो सकती है और आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा छुपा हुआ था तो सतर्क रहिएगा। विद्यार्थियों के लिए समय को अनुकूल कहूंगा और दाम्पत्य जीवन भी ठीक ठाक है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज पेट में थोड़ी जलन की शिकायत आपको होगी, तो बहुत ज़्यादा गरिष्ठ भोजन करने से बचिए। और आज कनक धारा स्तोत्र का पाठ या श्रवण प्रातःकाल ही कर लीजिएगा। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश तभी करिएगा जब कोई जानकार आपको राय दे। और बात मीन की करें तो चंद्रमा का राशि से आपके सप्तम में होना ठीक है दिन। कोई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिनों से रुका हुआ था वो बनने वाला है, दिन फायदा देने वाला है। बल्कि कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, पुराने कार्यों को समेटने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं श्रेष्ठ कहूंगा। आप बड़े व्यापारी हो या छोटे, हर प्रकार से दिन बढ़िया है। व्यापार की बात करें तो व्यापार में बस किसी प्रकार के विवाद में मत पड़िएगा। पार्टनर के साथ अगर कोई समस्या है, पार्टनर से सहयोग नहीं मिल पा रहा है तो बैठ करके बातचीत करिए, संयम के साथ समस्या दूर होगी। और आज किसी पर आंख बंद करके तो भरोसा बिल्कुल मत करिएगा। लव लाइफ की बात करूं तो मीन राशि के लव जातकों के लव लाइफ की अच्छी आज दिखाई पड़ रही है। प्रेम का, प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा और आज इष्ट देवता का ध्यान अपने घर के पूजन स्थल पर बैठ करके दस मिनट तक अवश्य कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर ब्राउन। निवेश आप अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।